अब मैक डॉनल के मैक पफ काना तो बिलकुल भूल जाए क्योंकि आज हम बनाएंगे बचे हुए घर के आटे से बहुत यू टेस्टी से डिलिशिस से मैक पफ इसका चीज पुल भी आप देख सकते हैं तो फ्रेंट्स वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है पूरी वाच करे तो प्लीज वीडियो को लाइक ज़रूर करें चैनल पर नहें तो सब्सक्राइब के भी नम बच जाएगा वैसे तो ये रेसिपी हम रात के बचे हुए गेहु के आटे से भी बना सकते हैं लेकिन इसके लिए मैं आज यहां पर फ्रेश आटा ले रही हूँ तो एक कप आट सफिशेंट होगा इस रेसिपी के लिए अब इन चीजों को हम इसी तरह से मिक्स कर लेंगे फ्रेंट इस तरह से जब आप एक बार गेहु के आटे की ये रेसिपी ट्राइ करेंगे तो आपको यकीनन बहुत ज़दा पसंद आएगी बच्चे तो इस रेसिपी के फैन हो जा लेना है मतलब कि यहां पर ना सख्त डो चाहिए हमें और ना ही नरम तो पांच मिनद तक मैं आटे को अच्छे से गुंद लूँगी ये दिखिए आटा हमारा यहां पर अच्छे से गुंद चुका है पांच मिनद तक आप इसे छोड़ दे कवर करके रेस्ट करने के लिए आटा अच्छे से रेडी हो जाएगा हमारी रेसिपी को बनाने के लिए उसके बाद यहां पर मैंने लिए हैं बॉइल के हुए मैश आलू जी हां हम इसे आज बना रहे हैं आलू से क्योंकि बहुत ही हल्दी होता है बच्छों के लिए तो आप इसे जरूर से जरूर डाले आप अपनी पसंद की जो भी वैजी जाएड करने चाहें कर सकते लेकिन मैं इसे आलू से बना रही हूं और यहां पर मैंने बारी कटा हुआ प्याज और थोड़ी सी हरिमेच डली है हरी मेस डूलने यहां पर आप्च्छनल है आप चाहें तो इसे तो किली कर सकते हैं थोड अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर इसके बार लिया थोड़ा सा कसूरी मेथी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है अब इन सारी चीजों को डाल कर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहां पर देखिए बहुत ही इंस्टंट सी हमारी ज इसमें हमने चिली फ्लेक्स एट किया है थोड़ा से यहां पर मैं कड़ी पता डाल रही हूं और नमक डाला है मैंने इसके साथी फूट कलर डाल रहे हैं जिससे कलर बहुत अच्छा हैगा टोटली ऑप्शनल है आप इससे स्किप कर सकते हैं इसके बाद यहां पर हम आपको एकडम ऐसी चाहिए होती जिसरे हम पकोड़े का बैटर बनाते हैं आपको इसकी जो कंसिस्टेंसी वह रखनी है तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम इसका एक थिक सा पेस्ट बना रहे हैं अभी भी मुझे यहां पर यह पेस्ट थोड़ा सा थिक लग रहा है तो पांच मिनट के लिए छोड़ेंगे इससे हमारा जो गोल है अच्छे से रेडी हो जाएगा अब देखी आटे को रस्ट करते हुए पांच से साथ मिनट का टाइम हो चुका है अब हम इससे हातों पर अच्छे से चिकना कर लेंगे इस तरह से और इसे हम दो हिस्सों में यह देखे यहां पर हमें इसके दो भाग मिल चुके हैं तो अब इसकी हम बना लेंगे इस तरह से पेड़े तो दो पेड़े हमने बना लिए हैं इतने आटे में हमारे दो पेड़े बन चुके हैं हमें इसकी लेरिंग करने हैं इसलिए हम इसे दो इस्तों में डिवाइड कर आपको खृट करने के बाद आपको बेला नहीं है आप चाहई तो इस पर गथा ड़ी माटे का बह एब शलिया पृशफ पेड़ में मटक दोर कियी त最近 जाका को में ख़ना हम करते हम्हाया आपको अब आप जब भी कोई रेसिपी ट्राइब करें तो मेरी रेसिपी देखें और आप इसे गयों के अटे से बनाएं बहुत ही टेस्टे भी बनती और हल्दी भी होती है अब देखिए दोनों रोटी हमने इसी तरह से बेल लिया था उसके बाद यहां पर ले लिया है शेजवान सॉस कर रही हूँ यह काफी स्पाइसी होता है ना इसलिए बहुत यह अच्छा सा फ्लेवर आता है इसका देखिए हमने एक नाइफ की हेल्प से पूरी रोटी पर अच्छे से इसको स्प्रेट कर लिया है यह देखिए अब हमें करना क्या है जो हमने आलू का मसाला प्रिप तो देखिए यहां पर हमने इसकी अच्छी सी लेर लगा लेनी है और इवेली हमने इससे फ्लैटन कर लिया है इसके बाद ले लिया है हमने यहां पर पीजा तो यहां पर मैं मौजरेला चीज का इस्तमाल कर रही हूं आप चाहें तो प्रोसेस चीज भी ले सकते हैं या आप चाहें एक लिया लुमे भी से मिक्स करके खटाए है तो मैं डबर लेयरिंग कर रही हूं इस तरह से बहुती अच्छा सा चीज की बिया आता है अब इसकी उपर हमें जो दूसरी रोटी हमने वेल रखी ती लगा देनी है इसी तरह से और इसकी जुशाइट है आपको अच् कि बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी तो यह देखिए हमने पूरी के पूरी इस तरह से रोटी को लॉक कर लिया है अब इसे आपको हलके हातों से इस तरह से उठा लेना है यह देखिए थोड़ा सा मैदा या आटा आपको डस्ट करना तो आटा ही मैं यहां पर डस्ट कर रही इसे क्या होगा ना कि यह बोगत अच्छे से सिक्योर हो जाएगी और इससे थोड़ा साम फ्लैटन कर रहे है ना तो तीन से चार बर आपको हलका हलका सा इससे बेलन से रूल आउट करना है और अब यह देखिए हमारी जो रोटी है बड़या सी रेडी हो गई है मैक पफ बन हां चाहिन दे सकते हैं इसे हम ने अच्छे से कट कर लिया है यह देखिए और बहुत ही डिलिशिस से हमारे जो नाश्टे के फिससई यह बढ़री हो चुके हैं इकलेट पर हमने इसे निकाल लेना है और इसके बाद हमें ले लेना है वही बैटर तेल को मैंने गरम होनी के लिए रख दिया था अब जिस बैटर को हमने बना के रखा था आटे का घूल इसमें हमें इसे कोट करना है इस तरह से और इसके बाद हम इससे गरमा गरम तेल में डाल देना है तेल यहाँ पर आपका गरम होना चाहिए अच्छे से जब अच्छे से आपका गरम होगा जो उपर हम इसकी कोटिंग कर रहे हैं आटे की यह फर्म हो जाएगी और यह जो इसक अच्छे से फ्राइ कर लेना है पांच से साथ नट का टाइम लग जाएगा आप देख सकते हैं कैसे चीज बाहर आ रहा है तो टेस्टी से जो मैक पॉफ जैसी हमने आज रहे से पी ट्राइ की है ये बहुत ही ज़दा डिलिशिस बनती है आप देख सकते हैं कितने फूले फू और ये काफी अच्छे से फूले भी है तो फ्रेंड्स रेसेपी कैसी लगी है कॉमेंट बोक्स में मुझे जरूर बताएं और आपको मैं दिखाती हूं यहां पर इसका जो टेक्स्चर है वो कैसा आया यह देखिए गर्म गरम मैक पफ आप चाई के साथ एंजॉय करें या तो आप इसे टमैटो केचप के साथ बेंजॉय कर सकते हो बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स रेसिपी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो पो लाइक जरूर से जरूर करें और इसे अपने फैमिल यांड्स के साथ शेर करें चैनल पर नहीं पीज लेकर आ रही हूँ आप इसका चीस पूल देख सकते हैं कितना ज्यादा बढ़ी आया यह देखिए दूसरा भी हम उठाके देखते हैं और दोनों में बहुत ही अच्छे सा चीस पूल आया है खाने में काफी टेस्टी बनेते तो आप भी जरूर से जरूर ट्राइ करे मैं मिलते हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में देता कि